नाजरीन आदाब खेर मक्दम हैं आप सभी का NCRT के लाइव इंटराक्टिव सेशन में मैं हूँ आपकी मेजबान सिमरन सिंग और आप सभी नाजरीन सभी तलबा हमारे साथ जुड़े हैं इविद्या के चैनल नंबर 9 के जरिये इसके अलावा तमाम माध्यम हैं जिनके जरिये आप हमारे साथ सब्पर्ख साथ सकते हैं और दर्शकों एक बार पुन हैं आपका स्वागत करते हैं हम उर्दू के अपने इस सत्र में आधे घंटे के लिए हम नौवी जमात के तलबा के लिए उर्दू का सत्र लेकर आए हैं और आपको बता देते हैं कि आज हम बहतरीन अफसाना पढ़ने वाले हैं जिसका उन्वान है हज एकपर तो आपको पता होगा कि ये मुची प्रेमचन जी की रचना है इसी के बारे में और जानकारी साजह करने के लिए हमारे साथ एक महमान भी मौजूद हैं उन से भी आपका तारूफ कराएंगे पर दर्शकों उससे पहले आपको बता दें कि इस पूरे सत्र के अंतरकत कोई भी सवाल आपके जहन में आते हैं कुछ भी आप हम से पूछना चाहते हैं कोई जानकारी आप हमारे एक्सपर्ट से चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर एक कॉंटाक्ट नंबर फ्लैश हो रहा है इस नंबर को जरूर नो डाउन कीजिए 8800-440-55 और इसके अलावा जो नौवी जमात की दल्बा हमारे साथ जुड़े हैं आपके लिए हमारी आधिकारिक इमेल आईडी भी आपकी स्क्रीन पर है मैम आदा बहुत-बहुत इस्तक्बार है आपका इस सत्र में शुक्रिया और मैं अपने दर्शकों से आपका तारुप भी कराना चाहूंगी मैम अंजमन ए इसलाम हाई स्कूल CST मुंबई से हैं आज हमारे साथ दिल्ली में स्टूडियो में उपस्तित हैं तो जो भी आपक थोड़ा सा और बताएं जी हाँ जरूर सबसे पहले में तबाम नाजरीन का खेर मगदम करती हूं अस्सलाम अलेकूम और अफटनून एवरिवन बच्चे बहुत अच्छी तरीके से मुंशी प्रेम चन का नाम आप तमाम बच्चे सुन चुके हैं और सुना भी है अफसाने अपने अपने साविका क्लास में भी पढ़ा है आप जो हम पढ़ने जा रहे हैं मुंशी प्रेम चन के बारे में सबसे पहले मैं आपको मुंशी प्रेम चन के तारूफ कराती चलती हूं बिलकुल तो स्क्रीन पर भी हमारे दर्शक देख सकते हैं मुंशी प्रेम चन 31 जुल इन्हें धन्पत राय के नाम से जाना जाता है लेकिन आज ये मक्बूल है मुझ्शी प्रेमचन के नाम से इनके वालिग जो थे डाग खाने में मुलाजिम थे एक पिदाई तालीम इन्होंने गाउं ही से की उर्दू और फार्सी दोनों पर इन्होंने जो है महारत हासिल की थ और 1901 में 1901 में जो है वो लिट्रीरी जिंदगी का अगास कर लिया यही तालीमी सफर पर निकल पड़े 1902 में ट्रेनिंग लेकर अल्हाबाद के कॉलेज में ही पहुँच गये थे और उसके बाद 13 साल तक यह हिंदी नहीं जानते थे दास्तानों के मुतालेका इन्हें बहुत ज्यादा शौक था साथी साथ 1908 में सोजे वतन और इनका शाय हुआ और जब्त भी हुआ 18 अक्तूबर को 1936 को 56 साल से 3 महीने तक इन्हों ने आखरी सांस ली और इस जहां से अल्विदा कहा और यह वतन से बहुत महबबत करते थे वतन से महबबत का सुबूत ही है कि इन्हों ने जो अफसाने और नौविल लिखे वो काबिले तारीफ है जी तो उनका तो आपने हम आज साथ तारुफ कराया और मुझे लगता है कि हम बच्पन से लेके आज तक और ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि उनकी जो नौवल है वो हमें एंटरटेन ना कर पाई हो मुझे लगता है कि इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है शायद बच्चों के पाठे क्रम में भी इसे शामिल करना तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस सत्र में और हम चाहेंगे आप से निवेरन करेंगे कि इस अफसाने की तश्री कीजे आप हमारे सभी तलबा के लिए सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि प्रेम चन्ने ना सिर्फ अफसाने बलके नौविल भी लिखे और मैं कुछ नौविल के नाम पहले बच्चों को बताना चाहूँगी गवदान बहुत ही जादा मशूर नौविल है उसके बाद गबन जल्वय इसार बेवा और बजार हुसन ये इनके नौविल है इसी के साथ अफसानों में सोजे वतन फिर दौसे खयाल प्रेम बतिसी प्रेम चालिसी प्रेम पच्चिसी ये भी काफी मकबूलों मशूर हुए अब हम आ रहे हैं हमारे आज के सबक पर जो के एक अफसाना है जैसे मैं आपको बतातूं बच्चों अफसाने का मतलब होता है कहानी ये ऐसी कहानी है जो दिल को छू जाएगी हम अगर देख रहे हैं उन्वान तो उन्वान मुरकब लगज में लिखा हुआ है हज अकबर ज के एक घर है जहां साबिर नाम का एक शक्स अपनी बीवी और बच्चे के साथ रहता है बीवी का नाम शाकरा और बेटे का नाम नसीर साथी साथ बच्चे को समालने के लिए एक दाया रखी गई है दाया का नाम यहां अलग अलग जगों पर तबदील किया गया है और इसे आपको जो है बाद में बताया जाएगा अभी नहीं क्योंकि जब आप सबक पढ़ते जाएंगे तब आपको कई जबों पर गिरा खुलती जाएंगी साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दू शाकिरा दाया से बद्जन है इसे किसी तरह घर से निकालना चाहती है क्योंकि साबिर उसे बहुत जादा मालदार नहीं है और इसलिए वो अपनी दाया कभी इसका नाम अन्ना भी कहा गया है अन्ना को जो है उसकी हर काम में एक-एक गलतिया निकालती है और उसे उल्टा सीधा खड़ी-खोटी सुनाती है लेकिन जो दाया होती है वो तमाम बातों को दरगुसर कर देती है वो बच्चे और घर का काम बड़े ही खुश उसलूबी के साथ अंजाम देती है सावीर हुसेनी इस बात सबाखो भी वाकिव होते हैं कि ये अपना काम बहुत अच्छी तरीके से अंजाम देती है और मेरे बच्चे से बहुत महबत भी करती है जो के सच्ची और हकीकी महबत है लेकिन यहां जो शाकिरा है इसका किसी न किसी तरीके से बहाना निकाल कर इसे अपने घर से निकालने में जो है कामियाब हो जाती है अब इसका बराहराज जो असर होता है जब दाया को घर से निक गम से तूपनों को याद करते हैं यौन की दाया को यहां पर शाकिरा को लगता है कि kуш़ दिनों की बाद है दो से डिन की बाद है अभी हमारा बच्चा मेरा बच्चा सझ सही हो जाए लेकिन वह दो-तिन इन जो है हफ्तों में तब्दील ह Nagशा और बल बच्चा रुसेन बहुत जादा परेशान हो जाते हैं संजीदा हो जाते हैं सोच पे मजबूर हो जाते हैं कि उनकी बीवी ने ऐसा क्या काम किया कि आज उसके बच्चे की जान बन पड़ी है वो अपनी बीवी से कहते हैं कि तुमने अगर ऐसा नहीं किया होता और अपने अखलाक और बरताओ अच्छे रखे होते तो आज दाया हमारे घर से जाती नहीं सबक में आगे जैसे हम बढ़ते हैं तब पता चलता है दाया यानी की जो अन्ना है उनका नाम जो है वो अबबासी होता है अबबासी दिल और जान के साथ जो है वो नसीर की खिदमत करती थी और उनने प्यार महबत हर तरीके से जो है उनका ख्याल रखती थी इहां पर बच्चा जब बीमार हो जाता है तो हमारे साविर हुसायने, वो दो कहते हैं अपनी बीवी को कि वो जाए और जाकर अब बुला है भी दो बीवी को ँभर станणी हो जाते है तो यहां पर उसे जाकर बॉलाता हूं जब वो जाते हैं उसे बुलाने के लिए तो घर पहुंच कर पता चलता है कि अबासी तो हज के लिए निकल पड़ी है और उसने अपना सफर भी तै करने के लिए रेलवे स्टेशन तक जा पहुंची है वो दौरते भागते हुए रेल वे स्टेशन तक पहुंचते हैं अबासी को रेल के डब्बे में बैठा हुआ देखते हैं और कहते हैं कहां जा रही हो तो अबासी हसते हुए कहती है जैसे सब जाते हैं हजे करने मैं भी हज करने जा रही हूँ अबासी उनसे पुछती ये बताईए नसीर मिया कैसे है तो यहाँ पर उसके वालिद कहते हैं ये पुछ के क्या करोगी तो बहुते हैं नहीं मैं जानना चाहती हूँ कई बार मैंने हिम्मत की कि आओं और बच्चे से मिल कर जाओं लेकिन किसी वज़ा से ना आ सकी यहाँ पर साबीर उसेन कहते हैं कि तुमारा बेटा या तुमारा कलेजा बहुत जादा बीमार पड़ा हुआ है तुमारे फिक्र में तुमारी याद में वो उसने दो दिन से आँखें नहीं खोली है ये सुनना ही था कि अबासी का कलेजा मूँ को आ जाता है और वो फौरन ही रेल के डबे से उतर पड़ती है और कहती है कि मुझे जलस जल जो है नसिर्मिया के पास ले चलो और वो टांगे में बैठकर फौरन ही साबीर उसेन के घर पहुँच पड़ती है वहाँ जाती है देखती है कि बच्चा जो है पलंग पर बेसुद पड़ा हुआ है वो जाते ही साथ बच्चे का नाम लेती है बच्चा आँख खोलता है और अपने सामने अपनी दाया को देखता है और अन्ना अन्ना कहकर उसे गले लगा लेता है गले लगा लेता है यहां गले लगाना ही होता है कि बच्चे की तब्यद पुरी तरीके से अच्छी हो जाती है यहां वो अपने हातों से बच्चे को खाना खिलाती है उसे चूमती है और उसके बाद यह कहती है कि मैंने तुमने तो मुझे हच पर भी जाने नहीं दिया तब साबिर उसेन यहां कहते हैं तुम्हारा सबसे बड़ा हजए अकबर तो यहीं अदा हो गया सबक का यह मैंने आपको खुलासा समझाया उमीद करती हुँ कि खुलासा समझ में आया होगा खुलासा समझने के लिए जरूरी है कि हजे अकबर जो सबक हमने अभी आपके सामने पेश किया है इसे पढ़ना बहुत जरूरी है बच्चों कि सबक हमें एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन मरतबा पढ़ना है जब हम पढ़ेंगे तब इसकी गिरह दर गिरह खुलती हुई जाएंगी अब सबक में सबसे जो एहमियत रखता है वो है अफसाने की अज़ाय तरकीबी यह मैं आप बता देती हूँ यह आपके सामने जो है हमने सबक को पेश किया है पीपीटी के जरीए यहाँ पर अज़ाय तरकीबी में जो प्लॉट है यह कहना चाहूँगी मैं कि प्लॉट बहुत ही जादा आसान है सादा है कहीं कहीं पेशीदगी है लेकिन उसे इस तरीके से बयान किया गया है कि जुमले एक दूसरे से मर्बूत हो रही है कहीं भी घुटा हुआ नहीं है किसी तरह का जोल आपको दिखाई नहीं देगा वाकिया दर वाकिया जो है सबक अच्छी तरीके से आपको समझ में आएगा यहां किरदार अफसाने में मुकमल तोर पर कुछ चार किरदार है पहला किरदार मुंशी साबिर हुसैन है दूसरा दाया जिसे कभी बुडिया कहा गया, मामा कहा गया अन्ना कहा गया और अब्बासी कहा गया शाकिरा यानि के साबिर हुसैन की बीवी उसके बाद मसीर साबिर और शाकिरा के बेटे और मैं आपसे यह कहूँगी कि पुरे सबक में जो सबसे एहम किर्दार है मरकजी किर्दार जिसकी वज़ा से सवक का उन्वान ही हजे अक्बर रखा गया वो है हमारी बुडिया यानि अब्बासी बेगम मन्जर निगारी बरीपुर कशिश अंदाज में की गई है हालात इस तरीके से पैदा किये गए कि किस तरीके से शाकिरा ने अपनी दाया को घर से निकाला ऐसे हालात पैदा किये कि दाया को घर से निकलना पड़ा जबकि वो निकलना नहीं चाहती थी जो जियात निगारी यहां अशिया की तफसिलात को बड़े ही अच्छे अंदाज में बयान किया गया है वो मनजर जब दाया बाजार जाती है और एक ऐसा मनजर देखने लगती है जिसकी वज़ा से उसे घर आने में जो देर हो जाती है और वहीं से ये सिलसिला शुरू होता है कि शाकेरा जो है उन्हें घर से निकालने पर तूल जाती है मकालमा यानि बाच्ची दो यादो से जाधा लोग बात कर रहे हैं यहाँ कभी गुफ्तगू के जरीये भी बताया गया है और इसे किरदारों के जरीये भी बयान किया गया है गया है कि शाकिरा का दिखाई दे रहा है, साबिर मिया अफिर शाकिरा, ये इन लोगों के जुमले हैं बेटा, जो बच्चों ने एक दुसरे के साथ आपको भी इस तरीके से आप मकालमा कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर पिपिटी पे बताया गया है, इसे हम मकालमा निगारी भी कहते हैं, अफ्साना निगार में जगा जगा पर कहानी को मोर दिया है, जबान बयान यानि कि उसलूप को बड़ा ही सादा और आसान रखा है, कहीं किसी तरह की पेचीदगी नहीं है, मंदर को वड़े ही दिल्चस्प अंदाज में नया मोर देकर बयान किया गया है और इस से पहले कि आगे बड़े मैं जानना चाहूंगे, आप हमारे सभी दल्बा को भी बताएं, कि ये जो अभी हमने अफ्साना पड़ा है, इसका मरकजी ख्याल क्या है, क्या ऐसा कोई पेगाम है, जो ये हमारे सभी नाजरीन जो जुड़े हैं उन्हें देता है, आपको और उसने सुलूक का पेगाम मिल रहा है, कि कौन नहीं चाहता कि हम हज पर जाएं, आज अगर मैं कहूं तो हर कोई ये चाहता है कि हमें हज पर जाना है, लेकिन एक बच्चे की जिंदगी बचाने के लिए, एक बच्चे इसे इतनी महबबत, इतनी महबबत, कि हज को छोड लेकिन एक जो सबसे एहम सबक मिलता है कि हमें अपना अखलाक अच्छा रखना चाहिए, आपने किसी की तहीं, महबबत, प्यार, शगफ, कुर्बानी, ये जजबा हमेशा हमारे अंदर रहना है, तो हर कोई यहां बैठे-बैठे भी हज कर सकता है, अगर हमने किसी का दिल बिल्कुल और जैसे कि हमने देखा कि सबक का जो उन्वान है, हज अकबर, यानि सबसे बड़ा हज, जिसे कहा गया है, तो यह जो सबक का उन्वान है, ये कैसे मुकमल होता है, इस कहानी के अंतर गदाब बताइए हज अकबर का मतलब ही होता है बड़ा और जो बड़ा हज होता है वो सबी जानते है कि इदुस्जुहा के जो हमारी नौध दस तारीक होती है वहाँ उसे बड़ा माना जाता है लोगों की जहन में इस तरह के तसुरात होते हैं कि कुछ एक स्पैसिफिक दीन है जिसे जुम्मा की दिन जो हज होता है वो ही बड़ा है इस सबग के जरीए पता चल रहा है कि अगर एक छोटे से बच्चे की जान हमने बचा ली तो सबसे बड़ा हज वो है और इसी कहना चाहिए जजबे के तहट मुंशी प्रेंच चन ने अपने इस अफसाने का उन्वान हजे अकबर रख दिया और हकीकत है कि अगर हमें किसी की जान बचानी है तो हम उससे बड़ा काम कोई नहीं है तो हज पर हम जाके अरकान अदा करते तो यहां भी उन्होंने एक रुकन अदा किया एक बच्चे की जान बचा कर वेकि वो हकीकत में उससे बहुत जादा मोहबत करती ती यह सच्छे मोहबत और ऐसा नहीं किसी अबबासी बेगम मोहबत करती थी बच्चा भी उन्हें उसी तरीके से महबत करता था इसलिए तो गम में बीमार हो गया तो एक बच्चों को ये पैगाम भी जाता है कि अगर हमारे घर में कोई काम कर रहा है बच्चों कोई भी सेवेंट है तो हमें उनके साथ अच्छी तरीके से पेश आना चाहिए ये जर्फ की बात है कि वो हमारा काम करके दे रही है या वो हमारे लिए अपनी खिद्मत आपकी खिद्मत कर रहे है तो जो आप देंगे आप इज़त देंगे आपको भी इज़त मिलेगा प्यार देंगे आपको प्यार मिलेगा और इस अफसाने में एक बात और बहुत खास और दिल्चस्प है कि जब हम अबासी की बात करते हैं तो उसका पहले नाम नहीं लिया गया पेशब जिस तरह से सबक को लिखा गया है इसकी इस तरह से रचना हुई है कि बिल्कुल बाद में जाके अंत में पता लगता है कि उसका नाम अबासी है तो क्या इसके जरीए भी लेकर कुछ कहना जाते हैं जी हां यहां पर जो अफसाना निगार मुंशी प्रेम चैने उन्होंने बड़ी ही इसलोबी की तरह इसलों मैंने खाग थी उस्लोब या लिखने का निगारी फगयरे की इस तरह किया जाता था पहले कि जो सहीं जाड़ा नहीं हैं उन्ловे कि बुडिए कि मामा इन्नहा Сам करके नाम उन्हों से बुलिया जाता था लेकिन हम आज भी बहुत कम ऐसे लोग हैं जो कहना चाहिए कि इज़त नहीं करते आज कल तो लोगों को पता है कि गिवन टेक का मामला है जो दोगे वो मिलेगा कि अजल अजा थी हैं और बहुत अच्छा था लेकिन बघीज अज़िए उसका नाम वोढ़ बैञे कि यहाँ उसका नाम होती है जब तक उनके घर में काम करती है और उनके बीवी के ताने सुनती है और उस अज़ी हुड़ में छपके कती है और उनको मामा और बुडिया या दाया ये उनकी बेगम शाकिरा इस तरीके के नाम से उन्हें बयान करती थी बाद में पता चलता है कि नसिर्मिया बताते हैं कि ढ़हारी वज़ा से अबबासी गई है तब उसका नाम वहाँपर मुस्णनिफ ने अया किया है बिलकुल आगे बढ़ते हैं अब यहां पर मैंने जहां जबान असलूप की बात की वही पर मैं एक चीज और यह बताना चाहती हूं कि मुन्शी प्रेमचन ने कई जगों पर जो है उनकी कुछ जुम्लों को मैं बताना चाहती हूं किस तरीके से बताया है कि शाकिरा भरी बैठी थी दाया को देखते ही उसके तेवर बदल गए क्या बजार में खो गई थी दाया ने खतावाराना अंदास से सर जुका लिया और बोली बीवी एक जान पहचान के मामा से मुलकात हो गई और बाते करने लगी यानि कि मैंने आपको बताया कहां खुलासे के दोरा में कि किस तरीके से बाजार में एक मनजर देखने लगती है और वहाँ पर उसे देर हो जाती है खो जाती है मनजर देखने में तो यहाँ पर शाकिरा का गुस्सा उसके उपर आ रहा है किसी के साथ साथ जब अन्ना नसीर की खिद्मत करती है तो जीती जागती प्यार करने वाली उसे हमिशा गोड में लेकर घुमाने वाली थपक थपक कर सुलाने वाली गा गा कर खुश करने वाली चीज की जगा अन्वे जान वेज़वान चीजों से पुर्णा हो सकी देखी यहाँ पर भी जो है अफसाना निगार ने ये बताया है कि कोई किसी की जगा नहीं ले सकता कभी भी जबके हमारी जो है दाया के यानि कि अबासी के जाने के बाद दूसरी दाया ला दी जाती है लेकिन वो जगा वो दाया पूरी नहीं कर पाती नसीर के लिए दाया उसकी दुनिया की आफ़ताप थी उसकी कुद्रती हरारत रोशनी से महरूम होकर सबजा की बहार क्यों कर देखता वो कोई और चीज़ देखना ही नहीं चाता था बगेर इसे चारो तरफ अंधेरा सन्नाटा नजर आता दूसरी अन्ना तीसरी हर दिन रख ली थी पर नसीर की सूरत देखने ही मूँ छुपा लेता था यागर कोई और अन्ना आती थी उसे समालने के लिए तो उनको वो देखता ही नहीं था अब जब यहाँ पर बच्चा देखने को तैयार नहीं तर दिन बदिन उसकी हालत गुलती जा रही है वो जो है बीमार पड़ता जा रहा है तो यहाँ पर जो हमारे साबिर हुसैने उनके उनका बुस्सा जो है शाकरा पर जब बंता है काली घटा की तरफ देखकर तुर्शी से जवाब दिया तुर्शी यानि तलकी से बहुत तीखा जवाब दिया बड़े हकीम नहीं लुक्मान भी आएं तो इसे कोई फाइदा नहीं होगा हकीम लुक्मान आप जानते हैं बहुत बड़े हकीम यानि डॉक्टर थे यानि कि इसे कौन सा डॉक्टर लगने वाला है सिफ असिफ अभासी बेगम ही ने अच्छा कर सकती है और कोई नहीं जबके उन्होंने आगे बोला भी है शाकिरा तो क्या आप किसी की दवा नहीं होगी नहीं लगने वाली किसी की दवा तो साबिर कह रहे है बस इसको एक ही दवा है और वो दवा नायाब है और वो नायाब दवा कौन सी है वो नायाब दवा है अभासी अबासी उसके बाद कई जोगों पर और भी बात चीत हुई है जैसे के आप पिपिटी पर देख सकते हैं बात बड़े ही कहना चाहिए सिलसिलावार होती जा रही है मिया बीवी की लेकिन बाते जो हो रही है वो सिर्फ उसित नसीर के तालुक से और अबासी बेगम को किस तरह बुलाया जाया उस पर साथ ही हम देखते हैं कि अफसाने को एक मकालमे की शकले दी गई है जस तरह से जुम्लों का इस्तमाल किया गया है तो ऐसे में बच्चे इसे किस तरह से और पढ़ सकते हैं मतलब केवल अगर टीचर जो है वो बच्चों को ना पढ़ाए एक एक शब बच्चे खुद भी क्या इसकी प्राक्टिस कर सकते हैं एक और catching की तरह एक कोशिश कर सकते हैं आपको क्या लगता है यह मैं बिशक कर सकते हैं यह क्लित कर में ब्ता सकते हैं इसे पूरे सबक में कई जगों पर हमने देखा हैं मुहावरों का इस्तेमाल किया गया है यहां मैं आपके सामने चन्द मुहावरे बता देती हूं पेश कर रही हूं गले का हार, कीरे निकालना, कीरे पढ़ना, कड़े पढ़ जाना, दैरिया को कूजे में बन करना सहर तूटना, तबियत सहर होना, तबियत सहर होने के बाद रट लगाना, खुशी से फूले न समाना, दम घूटना, कलेजा फूटना, आँखों में अंधेरा चाजाना, बाल बाकाना होना, पर लगना, और कलेजा मुह को आना अब यापके सामने तकरीबन मैंने नहीं भी, तो हमारे सामने तकरीबन 15 मुहावरे जो हैं मैंने किताब में से निकाले, इसमें और भी बहुत सारे हैं, जो बच्चे तलबा निकाल सकते हैं, और निकालने के बाद आपको इसके माईनी वह इशारात, जो अलड़ी हम उने आपको पी-पी-टी में पेश किया हैं, देखिए लगज माईनी, जैसे हलीम, यानि कि बरदाश करने वाला, नेक मिजज, रहम करने वाला, तरदीद, किसी चीज या किसी बात को गलत ठहराना, इसी तरीके से मुनाजरा, यानि बहस और मुबाहसा, इस्तखवान, हड़ी, अब यहां गौर करने वाली बात यह है, कि इस अफसाने में मुन्शी प्रेम चन्न ने मुतवसत तपके के मुस्लिम घराने के रोजमरा जिंदगी की अकासी की है, जैसे मैंने बताया था आपको कि साबिर उसेन बहुत जादा अमीर नहीं थे, वो दाया रख नहीं सकते थे लेकिन मजबूरी यह थे कि बच्चा जो था, वो दाया से बहुत जादा घुल मिल गया था, अगर मैं यह कहूं ना तो यह मुनासिब होगा कहना, कि कुछ तो होते ही मुहबत में जुनू के असार, और कुछ लोग भी दीवाना बना देते हैं, ठीक इसी तरीके से अफसान ममता की मूरत है, लेकिन वो कभी जाहिर नहीं करती किसी के सामने, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी प्यारी, पूरी ममता, पूरी महबत, पुरा प्यार जो है, नसीर को ही देती है, अफसाने में और बच्चों की नफसियात को बड़ी खूबी से पेश किया गया है, यहां पर आपको जो है, सबसे पहले मैं यह काम दूँगी, कि अफसाने को गौर से पढ़िए, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, कई महावरे दिये गएं, आपको जुमलों में बनाना हैं, जैसे कलेजा मू को आना, तो मैं एक जुमला आपको बना के बता रही हूं, कलेजा मू को आना, बहुत ज़ादा डर जाना, तो नसीर की बीमारी की ख़बर सुनते ही, डाया का कलेजा मू को आ गया, या आप दाया की जगह अबबासी का कलेजा मू को आगया, आप इसके इलावा और भी कहीं जुमले बना सकते हैं, अफसाने को का खुलासा अपने अलफाज म हम सभी के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्री हमारे साथ जुड़ने के लिए और जते भी नाजरीन हमारे साथ बने होए थे उर्दू के इस सत्र में मुझे पूरी उमीद है कि यह सत्र आपको बहुत पसंद आया होगा यह अफसाना आपको बहुत दिल्चस्प लगा होग और बहतरीन अंदास से इसकी तश्री आपके सामने की गई है और दर्शकों उर्दू के अपने सत्र को हमें यहीं समाप्त करना होगा पर एक विशेश जानकारी हैं आप सभी के लिए और यह जानकारी एंसी आर्टी की विभिन पाठे पुस्तकों से जुड़ी हुई है जै आप उनलाइन और प्लेस करना चाहें तो वह भी संभव है और यदि आप इने पीडिएफ और सॉफ्ट कॉपी वर्जिन में डाउनलोड करके पढ़ना चाहें तो उसके भी तमाम जरीये हैं अधिक विस्तार से जानकारी प्राप्त करने के लिए एंसी आर्टी की अधिकार आफ मोशन के बारे में पढ़ने वाले हैं तो आप देखते रहे हैं इविद्या चैनल फिलहाल हमें दीजिये इजासत आदाव